नमस्कार, कक्षा दस एक्सरसाइज सात पॉइंट एक प्रश्न नंबर तीन हम करने जा रहे हैं। निर्धारित कीजिए कि क्या बिंदु एक कोमा पाँच, दो कोमा तीन और माइनस दो कोमा माइनस ग्यारह संरेखी हैं। बच्चों देखिए, हमें तीन बिंदु दिए गए हैं, एक बिंदु, दो बिंदु और तीसरा बिंदु। यदि ये संरेखी हैं, संरेखी का मतलब होता है एक ही रेखा पर आने वाले, तो मान लीजिए इस प्रकार से यदि ये तीन बिंदु संरेखी होंगे तो क्या होगा बच्चों? देखिए, इस दूरी और इस दूरी का जोड़ इस दूरी के बराबर होगा ना, समझ रहे हैं आप? देखो यहाँ पे मान लो ये बिंदु है ए, ये बिंदु है बी, ये बिंदु है सी, तो जितना A B plus B C होगा उतना ही यह टोटल दूरी ए सी होगा ना। इसका मतलब यदि ये तीन बिंदु संरेखी हैं तो किन्हीं दो दूरियों का जोड़ तीसरी दूरी के बराबर आना चाहिए। यदि आया तो हम कहेंगे हाँ ये तीन बिंदु संरेखी हैं। यदि इन दोनों का जोड़ तीसरी के बराबर नहीं आया तो हम मान लेंगे कि ये संरेखी नहीं है। इसका मतलब यह है कि हमें सभी बिंदुओं की आपस में दूरी निकालनी है। ठीक है, इस बिंदु की इस बिंदु के साथ, इस बिंदु की इस बिंदु के साथ और इस बिंदु की इस बिंदु के साथ भी दूरी निकालनी है। ठीक है, तो सबसे पहले हम कहते हैं, मान लो तीन बिंदु हैं ए, किसी को भी ए, किसी को भी बी, किसी को भी सी ले दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मैं पहले बिंदु को ए ले रहा हूँ, दूसरे बिंदु को बी ले रहा हूँ और तीसरे बिंदु को सी ले रहा हूँ, माइनस दो कोमा माइनस ग्यारह। अब हम क्या करेंगे बच्चों, दूरी सूत्र के अनुसार सबसे पहले एक बार फार्मूला लिख देते हैं। दूरी बराबर root x two sorry minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। ठीक है बच्चों, अब इस दूरी सूत्र के अनुसार हम तीनों बिंदुओं की दूरियां निकालेंगे आपस में। सबसे पहले ए और बी की दूरी निकालते हैं। दूरी का फार्मूला रूट ए और बी की दूरी, तो x two minus x one, ये पहले वाली रकम में x का निर्देशांक होते हैं, दूसरे वाली y का। तो देखिए x two minus x one यानी दो माइनस एक का स्क्वायर प्लस वाई टू दूसरा बिंदु है तीन, इधर है वाई, वाई वन यानी पाँच, तो तीन माइनस पाँच का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, देखो तुम्हारा एक्स टू यानी दूसरे बिंदु में एक्स का निर्देशांक जो कि है दो माइनस एक्स वन पहले बिंदु में एक्स का निर्देशांक यानी एक, इसका square plus y two minus y one दूसरे बिंदु में वाई का निर्देशांक है तीन माइनस पहले बिंदु में वाई का निर्देशांक है पाँच, तो तीन माइनस पाँच का होल स्क्वायर। इसे हल करते हैं। दो माइनस एक का स्क्वायर, दो माइनस एक होता है एक, एक का स्क्वायर हो जाएगा एक, प्लस तीन माइनस पाँच, ठीक है। अच्छा ऐसे करते हैं, इसको पहले स्क्वायर ही लिखते हैं, प्लस तीन माइनस पाँच, प्लस माइनस माइनस पाँच में से तीन निकाला दो, साइन बड़ी रकम का माइनस, तो ये आ गया माइनस दो का स्क्वायर। अगले स्टेप में एक का स्क्वायर एक, माइनस का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर चार, तो एक प्लस चार हो गया पाँच, पाँच का रूट यानी रूट पाँच। ठीक है बच्चों, इसी प्रकार से अब हम दूरी निकालेंगे बी सी। ध्यान से देखिएगा, दूरी निकालेंगे, मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ। बी और सी के बीच की दूरी देखो, x two minus x one का स्क्वायर, तो दूसरा पॉइंट है माइनस दो, इसमें से दो माइनस करेंगे यानी x two minus x one, x one है दो का स्क्वायर प्लस, सीधी सी बात है बच्चों, एक्स निर्देशांक में से एक्स निर्देशांक माइनस कर दिया, वाई निर्देशांक में से वाई निर्देशांक माइनस करेंगे। वाई निर्देशांक यहाँ है माइनस ग्यारह, तो माइनस ग्यारह माइनस तीन, माइनस ग्यारह माइनस तीन, इसका स्क्वायर। आइए इसे हम हल करते हैं। रूट देखिए माइनस माइनस प्लस, दो और दो चार, साथ में साइन माइनस का, तो माइनस चार का square plus minus minus plus ग्यारह और तीन चौदह, साथ में साइन माइनस का माइनस चौदह का स्क्वायर। आइए इसे हल करें। माइनस का स्क्वायर होगा प्लस, चार का स्क्वायर होगा सोलह, माइनस का स्क्वायर होगा प्लस, चौदह का स्क्वायर होता है बेटा एक सौ छियानवे। एक सौ छियानवे में जब सोलह प्लस करेंगे तो आ जाएगा दो सौ बारह और इसके ऊपर है रूट, तो ये रूट भी आ गया। ठीक है बच्चों, इसी प्रकार से अभी हमने ए और बी की दूरी निकाली, बी और सी की दूरी निकाली, अब हम ए और सी की दूरी निकालेंगे।
212 पूर्ण वर्ग नहीं है, इसीलिए इसको रूट से अलग नहीं किया। ए सी, ए और सी, फिर से इसको पहला पॉइंट मान लेते हैं, इसको दूसरा। तो x निर्देशांक में से x निर्देशांक माइनस कर दिया, माइनस दो माइनस एक, इसका होल स्क्वायर प्लस y निर्देशांक में से y निर्देशांक माइनस कर दो, माइनस ग्यारह माइनस पाँच, इसका स्क्वायर। आइए हम इसे हल करते हैं। रूट माइनस माइनस प्लस दो और एक तीन, तीन के साथ माइनस का साइन, माइनस तीन का होल स्क्वायर, बीच में है plus plus minus minus plus ग्यारह और पाँच सोलह, साथ में साइन माइनस का क्योंकि दोनों माइनस की रकमें हैं, इसका स्क्वायर तो यानी माइनस सोलह का स्क्वायर। आइए इसे हल करें। माइनस का स्क्वायर होता है प्लस, तीन का स्क्वायर होता है नौ, माइनस का स्क्वायर होता है प्लस, सोलह का स्क्वायर होता है दो सौ छप्पन। तो देखिए दो सौ छप्पन और नौ कितना आ गया, दो सौ पैंसठ। अब हमने ए बी निकाला, बी सी निकाला, ए सी निकाला। हमने कहा था तीनों बिंदु संरेखित तब होंगे जब किन्हीं दो को प्लस करके, जैसे ए बी और बी सी दो को प्लस करके तीसरी दूरी आए। लेकिन आप यहाँ देख रहे हैं किन्हीं दो को प्लस करके तीसरी वाला कुछ नहीं लग रहा। ये रूट दो सौ पैंसठ है, ये रूट दो सौ बारह है, ये रूट पाँच है। तो इनमें से कहीं पर भी ऐसा नहीं है कि कोई दो को प्लस करके तीसरा बने, या इन दोनों को प्लस करके ये बने, या इन दोनों को प्लस करके ये बने, या इन दोनों को प्लस करके ये बने, ऐसा कहीं भी नहीं लग रहा। तो हम लिख देंगे नहीं, तीनों बिंदु संरेखी नहीं है। ठीक है बच्चों, यदि इनमें से किन्हीं दो को भी प्लस करके तीसरे के बराबर दूरी आई होती तो हम कहते हैं हाँ तीनों बिंदु संरेखी हैं, परंतु यहाँ ऐसा कुछ नहीं था, इसलिए हमने लिखा तीनों बिंदु संरेखी नहीं है। आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को भी यदि आप देखना चाहते हैं, उनके वीडियोस को देखना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। उससे आपको वहाँ पर इस प्रश्नावली के बाकी वीडियोस भी दिखाई दे जाएंगे। धन्यवाद।